हेलो प्रेंट्स वेलकम बेक टू टेक्निकल ब्रगू तो दोस्तो मी नोट 10 प्रो जो की ओफिसली लॉंच हो चुका है तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मी नोट 10 प्रो की पुल इस्पेक्स के बारे में कि इसमें आपको क्या कुछ फीचर देखने को मिल सकते हैं और साथ ही बताऊंगा इसकी इंडिया के अंदर प्राइस के बारे में और दोस्तो इसमें मी नोट 10 के कम फार्जन कितना ज़्यादा इंप्रूब किया गया है इसकी डिस्प्ले कैमरा प्रोशेसर एंडियाण प्राइस में कितना ज़्यादा इंप्रूब देखने को मिलेगा तो सब कुछ बताऊंगा इस वुडियो में वीडियो के साथ बने रही है तो चली दोस्तो वीडियो श्टार्ट करते हैं तो दोस्तो सबसे पहले बात करते हैं इसकी डियान के बारे में तो इसमें आपको सेम मी नोट 10 के जैसा ही डियान देखने को मिलेगा और बैक साड में आपको पेंटा कैमरा सेट अप विद डॉल एलेडी प्लेस भी मिल जाएगी और बैक साड में आपको गोरिला गिलास 5 का प्रोटेक्शन भी मिलने वाला है और अब बात करते हैं इसकी डिस्प्ले के बारे में तो इसमें आपको 6.5 इंचिस की फुल HD प्लास सुपर एमूलेट पैनल देखने को मिलेगा जो की दोस्तो फुल रेजुलेशन के साथ आएगा जिसका रेजुलेशन होगा 1080 x 2400 पिक्सल का और इसमें आपको 98 का रेप्रेस रेट वाला डिस्प्ले पैनल देखने को मिलेगा और इसमें आपको इन डिस्प्ले फिंगर पेंट सेंसर एंड सेल्पी के लिए वाटर डॉप कैमरा भी मिल जाएगा और इसकी स्क्रीन को प्रोटेक्ट करने के लिए गोरिला गिलास 5 का प्रोटेक्शन भी मिलेगा वही पर बात करते हैं सके कैमराज के बारे में तो दोस्तो ये भी आपको मी नोट 10 के जैसा ही देखने को मिलने वाला है इसमें आपको बैक साड में पेंटा कैमरा सेट अप देखने को मिलेगा जिसका प्राइमरी सेंसर होगा 108 मेगा पिक्सल का जिसमें सोनी का IMX686 का संसर यूज किया गया है और इसी के साथ आपको 4 लेंस और मिलेंगे जो कि होंगे 12 मेगा पिक्सल का टेलिपोर्ट लेंस 5 मेगा पिक्सल का डेप संसिंग सेंसर 20 मेगा पिक्सल का अल्टा बारेंगल लेंस और 2 मेगा पिक्सल का माइक्रो लेंस और दोस्तो इसमां आपको 50X जूम एंड 4K वीडियो लुकॉटिंग जैसे फीचर भी मिल जाएंगे और प्रेंट साड मां आपको सेल्पी के लिए 32 मेगा पिक्सल का वाटर डॉप सेल्पी केमरा भी मिल जाएगा जो कि स्क्रीन फ्लेस के साथ आएगा एंड अब बात करते हैं उसके प्रोसेसर के बारे में तो इसमां आपको Qualcomm Snapdragon 730G का चिपसेट देखने को मिलेगा जो कि दोस्तो 8 नैनोमीटर की टेक्नोलोजी पर बेश दोगा और इसमां आपको GPU मिलेगा Adeno का 620 का और इसमां आपको Android 9 का सबोट भी मिलने वाला है जो कि बेश दोगा MIUI 11 पर और दोस्तो ये दो रैम विरेंट के साथ आया है 6G प्लस 128 GB और 8G प्लस 250 6 GB अब बात करते हैं उसकी बेंटरी के बारे में तो इसमां आपको 5260MH की बेंटरी मिल जाएगी विद फार्ट चार्जिंग सपोर्ट और आउट अप दा बोक्स आपको 30W सुपर पार्ट चार्जर भी मिल जाएगा और दोस्तो इसमां आपको Type-C पोर्ट का सबोर्ट भी मिलने वाला है तो चली दोस्तो अब बात कर लिते हैं इंडिया के अंदर प्राज के बारे में तो दोस्तो इसकी बेस ब्रेंट यानि की 6G प्लस 128GB की प्राज होगी 30,000 रुपीज वहीपर इसके सेकंड ब्रेंट यानि की 8GB प्लस 256GB की होगी 37,440 रुपीज यानि की दोस्तो देखा जाते हों अल्ली 30,000 रुपीज की प्राज में आपको 108MP का पेंटा कैमरा सेट अप, Qualcomm Snapdragon 730G और 54260MH की बेंटरी देखने को मिलने वाली है यानि की दोस्तो ये स्मार्टपून काफ़ी जबरदस्ट स्मार्टपून होने वाला है और इसमें आपको Mi Note 10 के कम फार्जन ज़्यादा इंप्रूव देखने को नहीं मिला है तो दोस्तो ये थी है My Note 10 Pro की पुल स्पैक्स आई होब दोस्तो की आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर इस वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दिजे और चनल पर अभी तक नहीं हो तो चनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लिजेगा